नमश्कार स्वागत है आपका हमारे चैनल निक्स्ट नाइन स्प्रीच्वल में और मैं हूँ आपके साथ आरती रोजाना की तरह हम फिर से हाजिर अपना स्पेशल प्रोग्राम आज का राशी फल लेकर जाम आपको बताते हैं आज का दिन आपका किस प्रकार से गुजरने वाला है पर उससे पहले आपको बता दे राशी फलका हमारे जीवन में बहुत महत्व होता है राशी की अनुसार, विक्ती के स्वभाव और भविश्य से जुड़ी कई जानकारी के बारे में आसानी से पता लगाया चा सकता है ग्रह कोचर और नक्षत्र की चाल के अधार पर राशी फलका निर्माण किया जाता है ग्रहों की चाल हमेशा बदलती रहती है इसलिए हमारे दैनिक जीवन में घटरही घटना है हमेशा समान नहीं होती आज 14 अक्टूबर सोमवार का शुब दिन है और आज भोलेनात की कृपा कुछ राशी उपर होने वाली है जिससे इनका भाग्य खुल जाएगा आज का दिन आपके जीवन में क्या क्या परिवर्तन ला सकता है आपके इन सबी सवालों का जवाब आपको आज के इस राशी फल में मिलने वाला है तो चली शुरुआत करते हैं और सबसे पहले जानते हैं मेश राशी के बारे में परिवार के सदस्यों की जरूरतों को आज आप पूरा करेंगे विवसाई किसी नई परियोजना पर भी काम शुरू कर सकते हैं कारे सल पर आपका प्रदशन काफी जादा बहतर होने वाला है और समय से अपने लक्षियों की प्राप्ति आप लोगों को हो जाएगी अब बात करते हैं व्रिशब राशी के बारे में तो बता दें आप अपने आज पास एक पॉजिटिव एनरजी महसूस करने वाले हैं कारे शयली में रचनात्माग और कारे जीवन में प्रगती के लिए प्रेरित कर सकते हैं परिजनों और अपने चाहने वालों के साथ खुशी मनाने की कोई बड़ी वज़ा मिल सकती हैं आप लोगों को मिथुन राशी धन कमाने के लिए नए स्त्रोत खुल के सामने आ रहे हैं मेहनत के चलते कारोबार में आपको अच्छा फल मिलने वाला है परिवार में किसी से अनबन चल रही है तो आपके संबंदों में सुधार होने की संभावना भी बनी हुई है किसी पुराने साथी से मुलाकात आपके लिए काफी जादा आशर चकत और खुशी देने वाला रहने वाला है चलिए अब बात कर लेते हैं करकराशी के बार में उनका आज का दिन कैसा पीतेगा कार्यों में आज सफलता मिल रही है उसी के साथ करियर को उम्मीदों के पंक लग रहे हैं कारेस्तल पर चीजें आपके अनुसार रहने वाली है कोई शुपशमाचार आपको मिल सकता है अपने लक्षे को प्राप्त करने में आप लोग काम्याब हो जाएंगे चलिए अब बात करते हैं सिंग राशी के बार में करियर में आपका प्रदशन उम्मदा रहने वाला है साथी का पूरा सहयोग और संबंधों के मदुर होने की संभावना है नौकरी या बिजनस के अंदर आपको अच्छे रिजल्ट्स भी देखने को मिल सकते हैं अब बात करते हैं कन्या राशी के बार में तो आपको बता दे आज के दिन आप अपनी भावनाओं में सकारात्मक परिवर्तन महसूस कर सकते हैं ये परिवर्तन खुशियों से भरपूर रहने वाला है कामकाजी विस्ताओं के बीच परिजनों के साथ समय व्यतीत कर सकते हैं परिवार में कोई बड़ा आयोजन भी हो सकता है जिससे आपका मन खुश रहने वाला है अब बात करते हैं तोला राशी के बार में तो आपको बता दें आज का दिन तोला राशी के लिए काफी शुब रहने वाला है दोस्तों और परिजनों के साथ समय वीच सकता है काफी प्रसंद रहेंगे खर्च और निवेश बढ़ सकता है लोगों से आप लोगों को सराहना मिलने वाली है चली आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे अब वरिश्चिक राशी के बार में तो बता दें आपको लंबे समय से चल रहे कानूनी विवाद अब खतम होने वाले हैं परिवार का महौल आपके लिए आपके अनुकूल रहने वाला है आएके नए साधन खुल रहे हैं कारोबार में आर्थिक लाव हो रहा है घर परिवार में बढ़ों का सानिध्य सुख प्राप्त हो रहा है अब हम बात करेंगे धनू राशी के बार में तो आपको बता दे कारोबार में मुनाफर मिलने वाला है सभी काम आसानी से पूरे होते हुए दिख रहे हैं खुद पर भरोसा रखेंगे तो आगे जरूर बढ़ेंगे घर में सुखमे वातावरन बना हुआ है जीवन साथी से वेच्शारिक मदवेद दूर हो सकता है चलिए अब आपको बताते हैं आज का दिन मकर राशी के लिए कैसा रहने वाला है कारे स्थल पर आप लोगों को काफी जादा मेहनत करनी पड़ सकती है जिसका आपको लाववे मिलने वाला है मेहनत और लगन से आप लोग आगे बढ़ते हुए दिखाई देरें घर परिवार में हर्ष आनंद बना रहेगा मांसिक रूप से खुशी की अनुभूती हो सकती है नई जगव पर घूमने जा सकते हैं कुमबरासी नए व्यवसाइक संबंद मजबूत हो रहे है जीवन साथी का सही योग मिल रहा है और ससुराल पक्ष से भी आपको सही योग मिलने वाला है इस्च मित्रों का सही योग प्राप्थ होने की संभावना पने हुए और परिवार का भी सही योग मिल रहा है अब अंत में हम बात कर लेते हैं मीन राशी के बारे में तो बता दें आपको मीन राशी वाले लोगों को आर्थिक मामलों में अब सहायता मिलने वाली है इसी के साथ मित्रों से भीट हो सकती है कला कौशल में बल मिलने वाला है नए काम की शुरुआत के लिए दिन बहुत ही अच्छा है खुद को मानसिक रूप से काफी जादा मजबूत समझने वाले हैं अब ये राशी वाले तो ये था आज का राशी फल्म